राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज की इस वीडियो में हम देखिए Laddu Gopal ji के लिए हमने Valentine's Day के लिए ये जो हार्ट की, जो हमने मल्टी कलर की हार्ट की ड्रेस बनाकर कंप्लीट करी थी, आज इसकी Matching की जो है हम Hat बनाना सीखेंगे। और इस ड्रेस की वीडियो जो है मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक ये ड्रेस नहीं देखी है तो प्लीज जाकर देखिए, आपको जरूर पसंद आएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज हम इस ड्रेस की जो है Matching का ये बहुत ही खूबसूरत सा देखिए ये Hat बनाना सीखने वाले हैं, जो मैंने इसी ड्रेस की Matching की देखिए हार्ट की शेप में जो है इसको बनाकर कंप्लीट करा है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये Hat भी Laddu Gopal ji की बहुत ही पसंद आएगी। और इस Hat को जो है आप छोटे से छोटे और बड़े Laddu Gopal ji के लिए बहुत ही आसानी से बनाकर जो है कंप्लीट कर सकते हैं। इसका मेजरमेंट भी जो है मैंने वीडियो में शुरू से एंड तक समझाया है, तो वीडियो में जो है शुरू से एंड तक बने रहें, उसको एंड तक जरूर देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि आप छोटे से छोटे और बड़े Laddu Gopal ji के लिए इस Hat को जो है इजीली कैसे बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। और ये जो हार्ट है ये मैंने ड्रेस के वीडियो में बताए हैं, तो आप वहां से जाकर जो है ये हार्ट बनाना सीख सकते हैं। और इस Hat को बनाने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबसे पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। उसके साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस जरूर करें ताकि आने वाले समय में आपको मेरी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन जो है समय से मिलते रहे। तो चलिए अब हम Laddu Gopal ji की इस Hat को बनाना शुरू करते हैं। तो इस Hat को बनाने के लिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो हम एक इस तरीके का देखिए होल बनाएंगे। अब जो भी हमें काम करना है वो इस होल के अंदर करना है। यहाँ पर मैं तीन की चेन लूंगी, एक दो तीन। तीन की चेन लेने के बाद हमें इस होल के अंदर जो है डबल crochet बनाना है ट्वेल्व टाइम्स। तो देखिए एक तो हमारी ये तीन की चेन हो गई, एक हमने बनाया, ये दो हो गए। तो यहाँ पर हमें जो है बारह बार इसी तरह से जो है डबल crochet बनाकर कंप्लीट करना है। और अगर आप इस Hat को बड़े Laddu Gopal ji के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर देखिए आप इन चेन को जो है बढ़ा सकते हैं। जैसे मैंने पांच से छह नंबर के लिए यहाँ पर बारह डबल crochet बनाए हैं और आप चाहें तो यहाँ पर बड़े Laddu Gopal ji के लिए अपने अकॉर्डिंग चौदह, सोलह, अट्ठारह इस तरीके से जो है लेते हुए आप इसको बड़े Laddu Gopal ji के लिए भी बनाकर आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। और छोटे Laddu Gopal ji के लिए देखिए इन्हीं बारह क्रोशियों को कम कर दें। जैसे चार से पांच नंबर के Laddu Gopal ji के लिए आप यहाँ पर दस चेन ले सकते हैं और इसी तरह जीरो साइज के लिए एक नंबर के Laddu Gopal ji के लिए यहाँ पर आप आठ बार जो है इस तरीके से डबल क्रोशिया बनाएं। तो इस तरह से बनाते हुए आप Laddu Gopal ji के लिए इस Hat को छोटे से छोटे और बड़े साइज में आसानी से बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस डबल क्रोशिया हो चुके हैं। यहाँ पर मैं अब दो बार और बनाऊंगी इसी तरह से। तो देखिए धागे को लेंगे, दो तीन से दो करें, दो से एक करेंगे, ये डबल क्रोशिया कहलाता है। यहाँ पर अब एक बार और बनाएंगे हम इसी तरह से। देखिए एक दो, और यहाँ पर जो हमने पहले वाली हमारी चेन थी देखिए यहाँ पर, तो उसकी जो थर्ड चेन है एक दो तीन, थर्ड चेन के अंदर हम यहाँ पर इसको स्लिम स्टिच से कनेक्ट कर देंगे और ये जो हमारा धागा है नीचे इसको हम खींच देंगे। तो खींचने से देखिए इसके जो बीच का गैप है वो बंद हो जाता है। और यहाँ पर हम दोबारा से अब जो है तीन की चेन लेंगे और तीन की चेन लेने के बाद अब हम यहाँ पर जहां पर हमने देखिए ये चेन बनाई है यहीं पर एक बार और डबल क्रोशिया बनाएंगे और उसकी नेक्स्ट चेन के अंदर मैं एक बार डबल क्रोशिया बनाऊंगी और उसकी नेक्स्ट चेन के अंदर दो बार, ये एक बार हो गया। अब इसी के अंदर एक बार और बनाएंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर एक बार। तो इसी तरह से बनाते हुए हमें अपने सेकंड राउंड को जो है कंप्लीट करना है। यहाँ पर एक चेन के अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और उसकी नेक्स्ट चेन में एक बार। ये जो प्रोसेस है ये सभी Cap के लिए सेम रहेगा। सेकंड राउंड हमें हर Laddu Gopal ji के लिए जिस भी साइज के लिए आप ये Cap बना रहे हैं उसके अंदर सेकंड राउंड इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा सेकंड राउंड भी कंप्लीट हो गया है और वापस अब मैं इसको थर्ड राउंड में फिर इसी तरह से स्लिम स्टिच से तीसरी चेन में कनेक्ट कर दूंगी और अब हमें इसका थर्ड राउंड बनाकर कंप्लीट करना है। तो थर्ड राउंड के अंदर देखिए दोबारा से हम तीन की चेन लेंगे और तीन की चेन लेने के बाद अब हमें इस राउंड के अंदर कोई भी चेन जो है बढ़ानी नहीं है। हम ये जो हमारे पहले राउंड में बारह थे, हमने इसके अंदर एक छोड़ के एक में डबल क्रोशिया बनाया, तो ये जो है हमारे छह जो है बढ़ गए हैं इसके अंदर, तो ये टोटल अट्ठारह हो गए हैं। तो यहाँ पर अब अट्ठारह चेन के अंदर मैं अट्ठारह बार हर चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर हमने ये जो है चेन बनाई है, अब हम यहाँ नहीं बनाएंगे, इसके नेक्स्ट चेन के अंदर दोबारा से डबल क्रोशिया बनाएंगे और उसकी नेक्स्ट चेन में फिर एक बार डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से जो है बनाते हुए हम अपने इस थर्ड राउंड को भी कंप्लीट करेंगे और आगे के जितने भी राउंड हमें बनाने हैं उनको भी हम इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। हम अब आगे कोई भी चेन जो है इंक्रीज नहीं करेंगे और इसी तरह से हर चेन के अंदर बनाते हुए अपनी इस Cap को बनाकर कंप्लीट करेंगे। अगर आप बड़े Laddu Gopal ji के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर आप इसके छह से सात राउंड बना सकते हैं और छोटे Laddu Gopal ji के लिए आप कम कर सकते हैं। तो ये जो राउंड है ये आप अपने Laddu Gopal ji के अकॉर्डिंग बनाएं कि जितनी हाइट आपको अपने Laddu Gopal ji की Cap के लिए चाहिए आप उतने राउंड जो है बनाकर इस Hat को कंप्लीट कर लें।
तो यहाँ पर देखिए मैंने जो है इस Cap के टोटल फोर राउंड बनाकर कंप्लीट करे हैं। आप इन राउंड को अपने अकॉर्डिंग जो है बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखिए अब हम इसका बॉर्डर बनाना शुरू करेंगे और इस Hat को एक मॉडर्न लुक देने के लिए यहाँ पर मैं अब इसका एक जाल की तरह, तरह जो है इसका बॉर्डर बनाकर कंप्लीट करूंगी। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम अपनी व्हाइट कलर की ऊन को यहाँ पर कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद एक, दो, तीन, चार चेन लेंगे और देखिए एक चेन को हम स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर सिंगल crochet से इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये राउंड हमें ऐसे ही बनाकर कंप्लीट करना है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार चेन लेंगे, एक चेन को हम स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर सिंगल crochet बनाते हुए हम अपनी इस Cap के इस राउंड को जो है बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया और ये अभी आपको कुछ इस तरह से देखिए ये Hat दिखाई देगी। अभी हम इसका जो है सेकंड राउंड बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए एंड करने के बाद यहाँ पर मैं इस चेन के अंदर स्लिम स्टिच से इसको कनेक्ट करूंगी। वापिस यहाँ पर देखिए चार की चेन लेंगे और चार चेन लेने के बाद नेक्स्ट चेन के अंदर दोबारा से सिंगल crochet से इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये सेकंड राउंड हमें इसी तरह बनाना है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार चेन लेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर सिंगल crochet बनाते हुए हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये जो है एक नेट का डिजाइन बनता हुआ जाएगा और ये कुछ फैलावट में इस तरह से बनकर कंप्लीट होगा। तो देखिए इसी तरह से बनाते हुए आप इसके सेकंड राउंड को कंप्लीट कर लें।
तो यहाँ पर देखिए हमारा जो है इसके बॉर्डर का सेकंड राउंड भी कंप्लीट हो चुका है और अभी ये जो है बॉर्डर अभी थोड़ा कम है इसके फैलावट के लिए। तो यहाँ पर मैं इसका इसी तरह से देखिए थर्ड राउंड भी बनाकर कंप्लीट करूंगी। तो यहाँ पर देखिए वापस हम यहाँ पर चार की चेन लेंगे और चार की चेन लेने के बाद नेक्स्ट चेन में दोबारा से इसको सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। तो थर्ड राउंड भी हमें इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करना है। और अगर आप बड़े Laddu Gopal ji के लिए ये Hat बना रहे हैं तो आप इसके चार से पांच राउंड बना सकते हैं। छोटे Laddu Gopal ji के लिए आप दो ही राउंड बनाएं। तो इस बॉर्डर को देखिए आप अपने अकॉर्डिंग जो है फैलावट में कितना आपको बनाना है ये आप अपने हिसाब से बनाते हुए इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी इस Cap का जो है थर्ड राउंड भी मैंने बनाकर कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए ये आपको कुछ इस तरह से अभी दिखाई देगी। ये जो इसका साइड का बॉर्डर है, ये जो Hat का, ये हमने नेट में बनाकर इसीलिए कंप्लीट किया है, थोड़ा सा ये जो है मॉडर्न लुक दे Laddu Gopal ji की Hat. तो ये देखिए एक प्रॉपर जो है Hat की शेप लेकर इस तरह से कंप्लीट हो चुकी है। और अब हम इसको करेंगे डेकोरेट।
तो देखिए डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले तो मैंने इस तरह की देखिए प्लेन वाइट एक चेन बनाकर कंप्लीट करी है। ये चेन आप अपनी Hat के अकॉर्डिंग बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। जब आप बनाएं तो देखिए इस तरह से मेजरमेंट ले लें और थोड़ी सी चेन जो है हमें एक्स्ट्रा रखनी है क्योंकि हम बाद में इसका इस तरीके से देखिए
बो बनाकर कंप्लीट करेंगे यहाँ पर। तो इसीलिए थोड़ी सी हमें एक्स्ट्रा रखनी है, बाकी आप इस तरह से जो है Hat के चारों तरफ घुमाते हुए थोड़ा मेजरमेंट ले ले। और उसके बाद अब देखिए हम इसके अंदर क्या करेंगे। ये जो हमारी फर्स्ट चेन है, ये वाली इस चेन को हम उठाएंगे इस तरह से और इस चेन को इसके अंदर से देखिए निकाल लेंगे। तो हम इसके अंदर जो है स्टिच नहीं करेंगे इस चेन को, हम इसी तरह से चेन के अंदर एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में से देखिए एक चेन को हम यहाँ पर छोड़ेंगे, दूसरी चेन में से इस तरह से चेन को निकालते हुए जाएंगे। तो पूरी Hat के अंदर देखिए इसी तरह से चेन को हम निकालते हुए जाएंगे। तो ये चेन जो है इसी के अंदर जो है Cap में इस तरह से एडजस्ट हो जाएगी और इसी तरह से निकालते हुए हम यहाँ तक आएंगे। तो देखिए चेन को पूरी Cap के अंदर इस तरह से डालने के बाद अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये देखिए जो हमने एक्स्ट्रा चेन बनाई है यहाँ पर, इसको देखिए इस तरह से हमें इस तरह से देखिए ये जो चेन है इसको इस तरह से मोड़ेंगे और इसको भी इसी तरह से मोड़ेंगे और दोनों को क्रॉस करते हुए हम यहाँ पर इस तरह से सेट कर देंगे और इसको जो है यहाँ पर एक बो की शेप देते हुए यहाँ पर स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे Laddu Gopal ji की बहुत ही ये खूबसूरत सी Valentine's Day की जो Hat है वो बनकर कंप्लीट हो चुकी है। मैंने डोरी को देखिए इस तरह से स्टिच करने के बाद यहाँ पर देखिए एक छोटा सा हार्ट शेप का एक पर्ल जो है ये आता है, वो मैंने पेस्ट कर दिया और मैंने Hat के अंदर जगह जगह पर ये स्टोन जो है हार्ट की शेप का पेस्ट कर दिया है। और यहाँ पर देखिए मैंने एक छोटा रेड कलर का हार्ट बनाकर यहाँ पर उसके ऊपर मोती की लड़ी लगाई है और इसी तरह से मैंने एक पीछे पर्पल कलर का जो है बड़ा हार्ट बनाकर कंप्लीट किया है और उसको मैंने थोड़ा तिरछा रखते हुए जो है Hat के अंदर इस तरह से स्टिच कर दिया है। और ये जो हार्ट है ये मैंने आपको ड्रेस में बनाना बताया है कि आप ये हार्ट कैसे बना सकते हैं, तो आप वहां से जाकर ये हार्ट बनाना सीख सकते हैं और आप अपने हिसाब से भी हार्ट को अरेंज करके जो है इस Hat को इजीली बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। और जैसे मैंने ड्रेसेस में मल्टी कलर का यूज किया है तो मैंने यहाँ पर देखिए साइड में जो है लटकन भी जो है मल्टी कलर की यूज करी है, जो Laddu Gopal ji के फेस पर साइड से गिरेगी, जो बहुत ही खूबसूरत लगने वाली है। तो देखिए हमारे Laddu Gopal ji की Valentine's Day की ये Hat बनकर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है और मुझे पूरी उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। अगर आपको Laddu Gopal ji की ड्रेसेस ये Hat पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को जो है ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और उसके साथ में जो रेड कलर का बेल आइकन है उसको भी प्रेस जरूर करें ताकि आने वाले समय में जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पे समाप्त और मिलेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में Laddu Gopal ji की एक और खूबसूरत सी ड्रेस के साथ। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।